हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका LetsTalkStocks चैप्टर 50 के अंदर। यहाँ पे हम mainly wealth creation, personal finance, mutual fund, ETF, stock market के बारे में डिस्कस करते हैं और I hope आपको भी मजा आ रहा होगा जितने तेजी से आपके क्वेश्चन आ रहे हो। 50 वीडियो हम ऑलरेडी बना चुके हैं, तो अगर आपके अभी भी कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हो, वो क्वेश्चन मैं अगली वीडियो में जरूर पिक करने की कोशिश करूंगा। तो बिना टाइम वेस्ट करे सबसे पहले चलेंगे फर्स्ट क्वेश्चन की साइड। शंकर दयाल जी का पहला क्वेश्चन है, कह रहे हैं कि PGIM flexi cap fund direct growth plan कैसा है, इस पर कुछ बताइए, ये कैसा लगता है आपको? तो सर मेरे हिसाब से ये म्यूचुअल फंड पीजीआईएम का one of the best mutual funds के अंदर से आता है। देखो मुझे किसी भी ग्रुप पे कोई ऐसा दिक्कत नहीं है कि यार कैनरा रोबेको बेकार होते हैं या पीजीआईएम बेकार होते हैं। मेरे को पर्सनली सिर्फ और सिर्फ उस म्यूचुअल फंड की कैटेगरी से लेना देना है। पहली चीज़ जो मेरी मेन चीज़ होती है वो होती है कि अपने बेंचमार्क को बीट करो। तो पीजीआईएम फ्लेक्सी कैप फंड जो है वो अच्छा फंड है, वो अपने बेंचमार्क को बीट कर रहा है। ऑन एन एवरेज 15-16% के रिटर्न ये निकाल करके लेकर के आ रहा है और बेंचमार्क को बार बार बीट कर रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। दूसरी चीज़, इसका जो एक्सपेंस रेशियो है वो है 0.39 के आसपास, तो अपने कैटेगरी में one of the lowest expense ratio ये होल्ड करते हैं। थर्ड चीज़, जो इनका एग्जिट लोड है बेसिकली, वो भी आप 3 महीने के बाद अगर आप एग्जिट करते हो तो वो भी पूरी तरीके से खत्म हो जाता है। तो अगर मोटे-मोटे तौर पे हम पोर्टफोलियो वाइज जाएंगे और बाकी सारी चीज़ें नोट करेंगे तो पीजीआईएम जो फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड है वो one of the best mutual fund आता है उनकी कैटेगरी के अंदर। अब पीजीआईएम मिड के बारे में मत पूछना क्योंकि उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, तो आप जा करके उसको जरूर देख सकते हो। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एनीथिंग जरा हटके, बहुत अच्छा नाम है आपका। ये कह रहे हैं भाई मुझे 3 महीने के लिए पैसा डालना है लमसम, कौन से म्यूचुअल फंड में डालूं? भाई किसी भी म्यूचुअल फंड में मत डालो। अगर आपको 3 महीने के लिए पैसा डालना है तो मेरे ख्याल से आप एफडी कराओ, because देखो शॉर्ट टर्म है ये, शॉर्ट टर्म के अंदर कोई नहीं कह सकता। अगर मैं आपको ये बोल भी दूं, जो पर्सनली मेरा मानना है, मुझे लगता है मार्केट चलनी चाहिए, लेकिन 3 महीने में ना कुछ भी हो सकता है। 3 महीने में इन्फ्लेशन के रेट बढ़ सकते हैं, 3 महीने में हो सकता है मार्केट वापस से डाउन साइड चली जाए। तो अगर आप सिर्फ 3-4 महीने, 5 महीने, 6 महीने के लिए लमसम इन्वेस्ट करना चाहते हो तो मेरे हिसाब से नहीं करना चाहिए। एफडी कराओ, एफडी का जो रेट है वो भी 7-8% के आसपास आ रहा है, 7% के आसपास आ रहा है शॉर्ट टर्म की जो एफडी है, तो एफडी के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए। म्यूचुअल फंड्स के अंदर या stocks के अंदर आप सिर्फ तब इन्वेस्ट करो या तो आपका माइंड क्लियर हो कि भाई ये गिर भी गया तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपका माइंड क्लियर नहीं है और आपको पता है कि 3 महीने बाद पैसे की जरूरत पड़ सकती है, तो उस केस के अंदर मत करो इन्वेस्ट, बहुत बड़ा लॉस हो सकता है। मार्केट गिर जाएगी तो रिकवरी में भी टाइम लगता है, तो मार्केट कई बार 2-2 महीने तक नीचे जाती है, 3-3 महीने तक ऊपर जाती है। रिकवरी फेज जा चुका है, ऐसा नहीं होने वाला कि यहाँ से ही मार्केट और आपको 10-15% का रिटर्न बना करके दे देगी और रिस्क बढ़ जाएगा। तो शॉर्ट टर्म में सिर्फ और सिर्फ एफडी, लॉन्ग टर्म Investing है, मतलब मोर देन अ ईयर है, तब हम कंसीडर कर सकते हैं स्टॉक या mutual fund. Other than that दूर रहो, लिक्विड फंड से भी दूर रहो, सिर्फ और सिर्फ एफडी कराओ 3 महीने में अगर आपको कंफर्म है कि जरूरत पड़ेगी तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है शांतनु का कहना है कि भैया Nippon India स्मॉल कैप 250 में डालना चाहिए या फिर स्मॉल कैप के अंदर डालना चाहिए? भाई मेरे हिसाब से सिर्फ और सिर्फ स्मॉल कैप में डालना चाहिए। 250 जो है वो एक इंडेक्स फंड है, तो आप मान लो वो एक तरीके का बेंचमार्क है Nippon India small cap mutual fund के लिए। तो अगर आपको लगता है कि निप्पॉन इंडिया बेंचमार्क को बीट करेगा तब आपको डालना चाहिए स्मॉल कैप के अंदर, क्योंकि आपने बोला बेंचमार्क बीट करेगा, इसका मतलब 250 जो स्मॉल कैप इंडेक्स है उसको बीट कर देगा, आपको समझ आ गया होगा।
लेकिन अगर आपको लगता है वो बेंचमार्क बीट नहीं कर पाएगा, मतलब वो अपने जो अंडरलाइन एसेट है उसको बीट नहीं कर पाएगा, तो आपको स्मॉल कैप 250 इंडेक्स के अंदर डालना चाहिए। अगर हम वेरी लॉन्ग टर्म की बात करें तो मेरे ख्याल से Nippon India small cap जो है वो बीट करेगा अपने बेंचमार्क को, तो वहाँ पर आपको ज़रूर डालना चाहिए, पहली चीज़। दूसरी चीज़, जब भी आप इंडेक्स इन्वेस्टिंग की बात करते हो तो आप समझ लो कि वो एक इंडेक्स क्रिएट कर दिया गया है 250 कंपनियों का। जो म्यूचुअल फंड है वो कुछ नहीं करेगा, वो उसी 250 कंपनियों में डालेगा, उसका अपना कोई दिमाग नहीं लगता उस केस के अंदर। तो क्या होगा कि वो चलेगा तो चलेगा, नहीं चलेगा तो नहीं चलेगा। दूसरी चीज़ जो स्मॉल कैप कंपनियां होती हैं या जो दूसरी चीज़ जो स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड्स होते हैं, उसके अंदर म्यूचुअल फंड मैनेजर का दिमाग लगता है, उसकी स्ट्रैटेजी लगती है कि वो 250 कंपनियों में से कौन सी कंपनियां होंगी जिसको वो अपने पोर्टफोलियो में रखेगा और जिसको वो अपने पोर्टफोलियो से निकाल देगा। ज़्यादातर केसेस में 50, 60, 70 कंपनियां होती हैं normal small cap mutual funds के अंदर। तो इसी वजह से स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेगा। और इंडेक्स फंड में अगर आप गलत टाइमिंग पे फंस गए तो आपको काफ़ी लंबे समय तक लॉस देखने को मिलेगा। तो इसी वजह से स्मॉल कैप फंड ज़्यादा अच्छा चलेगा। मुझे नहीं लगता कि इंडेक्स के अंदर ये सही टाइम होगा इन्वेस्ट करने का। एटलीस्ट वो एक स्विंग था, वो हमने ले लिया, अब थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग की जा सकती है। कल मैंने उस पर वीडियो बनाई है, आप जरूर देख सकते हो। जय श्री महाकाल का क्वेश्चन है भाई, काफी टाइम के बाद आपको देखिए वो कैसे हो, I hope आप अच्छे होंगे। तो जो इनका क्वेश्चन है, कहना अभिषेक भैया कि इनके पिताजी को 50 लाख रुपए के आसपास का investment करना 10 साल के लिए, बैलेंस तरीके का म्यूचुअल फंड होना चाहिए, 15% के आसपास के सी ए जी आई इनको चाहिए, तो क्या करना चाहिए? सर मेरे हिसाब से भाई आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना चाहिए। निफ्टी के अंदर जो भी आपका पैसा है उसका 60% के आसपास निफ्टी इंडेक्स के अंदर डाल सकते हैं, निफ्टी 50 का जो इंडेक्स फंड है। उसके बाद जो 20% है वो आपको मिड कैप में डालना चाहिए, उसके बाद जो 20% है वो आपको स्मॉल कैप के अंदर डालना चाहिए। तो यहाँ पे जो रिस्क है वो आपका ऑलमोस्ट खत्म सा ही हो जाएगा, क्योंकि देखो जो निफ्टी 50 है उसके अंदर आपका 60-70% के आसपास है, मैं कह रहा हूँ 70% डाल दो आप, तो जो निफ्टी है वो आपको 12-13% के आसपास के रिटर्न दे देगी in a very long term, right, in a very long term, क्योंकि आपने बोला है 10 साल के लिए। वहीं पे जो मिड कैप है वो थोड़ा हाई रिस्क आता है निफ्टी से, क्योंकि वो लार्ज कैप कंपनी है, ये छोटी कंपनी है, तो उस केस के अंदर आपके जो रिटर्न है वहाँ पे 12 से 14%, 15% तक बन जाएंगे। वहीं पे स्मॉल कैप है वहाँ पे अभी हम मान लेते हैं 12 से 14%, तो जो एवरेज रिटर्न आएंगे आपके वो 13-14% के आसपास आ जाने चाहिए। वहीं पे अगर आप सिर्फ और सिर्फ निफ्टी के अंदर इन्वेस्ट करते हो तो 12-13% से ज़्यादा आपको नहीं सोचना चाहिए। ये 14-15% भी मैंने इस वे में बोला है, ये सेफेस्ट रिटर्न्स मेरे हिसाब से हो सकते हैं अगर मैं 10 साल का पॉइंट ऑफ व्यू लूँ तो। क्या ये सही टाइम होगा इन्वेस्ट करने का? मेरे हिसाब से बिल्कुल भी नहीं, ये सही टाइम नहीं है इंडेक्स इन्वेस्टिंग के लिए। ये टाइम है आप या तो किसी म्यूचुअल फंड में एसआईपी करो, अगर आपको लमसम करना है तो भी बिल्कुल नहीं करना चाहिए इस समय पे। तो कब इन्वेस्ट करें ये क्वेश्चन होगा। मार्केट को थोड़ा गिरने दो। देखो जो इंटरेस्ट रेट की बात हो रही थी, जो हमें एक्सपेक्टेड था कि सितंबर में आ जाएगा, दिसंबर में आ जाएगा, मुझे लगता है वो थोड़ा और पोस्टपोन होगा अगर आप यूएस मार्केट को कंसिडर करोगे तो। तो मेरे हिसाब से अभी का जो टाइम है वो है स्टिल वेट एंड वॉच का। एसआईपी कर रहे हो तो आप कर सकते हो।
मार्केट वापस से आएगी 18,000 19,000 के आसपास, तब ज़रूर एक लमसम किया जा सकता है। ये मैं निफ्टी फिफ्टी की बात कर रहा हूँ। दूसरी चीज़, जब मार्केट नीचे गिरेगी सिर्फ और सिर्फ तब आपको invest करनी है और चार इंस्टॉलमेंट में invest करनी है, हर एक हफ्ते में एक इंस्टॉलमेंट। बाकी जो पंद्रह पंद्रह परसेंट स्मॉल कैप और मिड कैप में डालना है वो आप ऑब्वियसली कभी भी डाल सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप ये चीज़ क्लियर रखना कि आपको जो पैसा चाहिए वो चाहिए करीबन करीबन दस साल के बाद। अगर आपको पाँच साल पे भी चाहिए तो भी चल जाएगा, लेकिन अगर आपको लगता है कि मार्केट गिरी और आपको पैसे की ज़रूरत पड़ेगी नेक्स्ट एक ईयर या दो ईयर के अंदर, तो उस केस के अंदर आप लमसम मत करना, क्योंकि वो एक अलग तरीका है Investing का। उस केस के अंदर अलग तरीके से invest किया जा सकता है। उस केस में क्या होगा, हम कोशिश करेंगे कि मार्केट जितनी ज़्यादा नीचे मिले उतना अच्छा, मतलब हम कोशिश करेंगे अठारह हज़ार पाँच सौ पे मिले, क्योंकि जो हमारे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है वो फिर हमारे फेवर में आ जाएगा। अगर आप अभी करोगे और दस साल के लिए छोड़ोगे तो भी हमारे फेवर में रिस्क रिवॉर्ड रेशियो, लेकिन अगर आप अभी करोगे और बोलोगे कि भाई मुझे हो सकता है एक दो साल चाहिए हो, तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो हमारे फेवर में नहीं होगा। तो invest किया जा सकता है। I hope आपको ये चीज़ क्लियर होगी होगी कि क्या सही स्ट्रैटेजी होगी। नहीं है तो आप कमेंट कर देना दोबारा, मैं आपको दोबारा से पॉइंट टू पॉइंट एक वीडियो बना करके उस पर समझा दूंगा। अल्पेश जी का नेक्स्ट क्वेश्चन है, I hope मैंने आपका नाम सही लिया, नहीं लिया तो sir I am so sorry. ये कह रहे हैं कि टाटा स्मॉल कैप पे वीडियो बनाएं। बिल्कुल सर, इस पे वीडियो बनाएंगे, हमारी चेकलिस्ट के अंदर है, अभी एनालिसिस चल रही है, एक एक करके small cap, mid cap, large cap, flexi cap, हर एक कैटेगरी की वीडियोस आने वाली हैं। जितनी भी पुरानी वीडियोस थी उसके अपडेट्स भी आ रहे हैं उसी वीडियो के साथ साथ, तो टाटा स्मॉल कैप की भी आएगी। लेकिन अगर मैं इन शॉर्ट बताने की कोशिश करूँ तो जो टाटा स्मॉल कैप फंड अच्छा है, कंसिस्टेंट कंपाउंडर है, इसने प्रूव करा हुआ है तेरह चौदह पंद्रह परसेंट का रिटर्न हर एक कंडीशन में निकाल करके दिए हैं। तो कुछ बहुत आउटस्टैंडिंग दे देगा नहीं, बहुत आउटस्टैंडिंग नहीं दे देगा, लेकिन हाँ एक रिटर्न आपसे ये प्रॉमिस कर सकता है जो कि है पंद्रह सोलह परसेंट के आसपास। तो मुझे लगता है इस केस के अंदर आप लेना चाहो तो ले सकते हो, लेकिन अगर आपकी उम्मीद है कि बहुत आउटस्टैंडिंग होगी तो नहीं। लेकिन ऑब्वियसली इस पर एक डिटेल वीडियो आएगी, आप उसका वेट जरूर करना। उसके बाद आपको ऑब्वियसली समझ आ जाएगा कि क्या पॉइंट ऑफ व्यू है मेरा उसके ऊपर ऑन the clear basis, क्योंकि करंट पोर्टफोलियो अभी मैंने नहीं देखा है तो मैं दोबारा से अपडेट करूंगा, वो वीडियो आपको जरूर देखनी चाहिए। मैं ये सजेस्ट कर ये मैं सजेस्ट करूंगा आपको सर। एंड्रॉइड गेम का क्वेश्चन है, काफ़ी टाइम से क्वेश्चन आप पूछ रहे थे, so I am so sorry sir, आपका क्वेश्चन काफ़ी लेट है। ये कह रहे हैं प्लीज़ my question आपके नेक्स्ट Q&A में, तो बिल्कुल सर आपका आ चुका है। तो कह रहे हैं big subscriber, thank you so much sir, और आपके सपोर्ट की वजह से हम लोग यहाँ तक आ गए हैं, तो thank you so much. ये कह रहे हैं कि please review my portfolio, monthly SIP है तीन हज़ार पाँच सौ के आसपास की, क्वांट है, मोतीलाल है, निप्पॉन है और H D F C balance fund है, तो कैसा रखने वाला है सर? देखो अगर दो तीन चीज़ें हैं जो मुझे लगता है आपको समझनी चाहिए। पहली चीज़ है जो अमाउंट है थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड, अच्छा अमाउंट है, ऐसा दिक्कत नहीं है कि बहुत छोटा है, लेकिन लॉजिकली देखोगे तो बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, राइट। ये आप प्लीज़ नेगेटिव वे में मत लेना। दूसरी चीज़, चार म्यूचुअल फंड तीन हज़ार पाँच सौ के में मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा है, इनका कोई सेंस नहीं बनता। क्यों नहीं बनता आप ये समझो। देखो आपने मिड कैप लिया है, स्मॉल कैप लिया है, म्यूचुअल फंड्स आपने बहुत अच्छे लिए हैं, पोर्टफोलियो आपका बहुत अच्छा है, लेकिन यहाँ पर दो चीज़ें हैं। पहली चीज़ है आपकी एज, कि आपकी एज क्या है। दूसरी चीज़ है कि आप रिस्क कितना लेना चाहते हो। ये चीज़ें जो हैं मिसिंग है इस पोर्टफोलियो से।
अगर आपकी एज जो है 30 के आसपास है और 30 के अंदर है और इवन 32, 33 के आसपास भी है, तो मेरे हिसाब से आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना चाहिए, एक या दो म्यूचुअल फंड रखने चाहिए। कौन से हो सकते हैं, आप पराग पारेख का फ्लेक्सी कैप ले लो और एक मल्टी कैप ले सकते हो, या फिर एक सिंगल मल्टी कैप भी ले लोगे निपॉन का तो भी हमारे हिसाब से काम चल सकता है। इवन क्वांट का ले लो या फिर मोतीलाल का मिड कैप ले लो, मतलब फ्लेक्सी और मल्टी कैप के अंदर में से कोई भी एक म्यूचुअल फंड चेक पिक कर लो। मेरे हिसाब से एक मल्टी कैप फंड अच्छा काम करेगा आपके लिए, क्योंकि आप मेजर पैसा इक्विटी के अंदर ही डाल रहे हो। दूसरी चीज़, आपका जो ये डाइवर्सिफिकेशन है कि भाई स्मॉल कैप और मिड कैप के अंदर भी हो जाएगा, क्योंकि जो मल्टी कैप होता है वो रिस्ट्रिक्टेड होता है, उसे कम से कम पूरे पोर्टफोलियो का आपके 25% स्मॉल, 25% मिड और 25% लार्ज में डालना ही होता है। तो 50% आप मार सकते हो लार्ज में पर चला जाएगा, बाकी का जो 25-25% है ये आपका स्मॉल और मिड में चला जाएगा। तो एक मल्टी कैप अच्छा रहेगा, क्वांट का एक्टिव, निपॉन का मल्टी कैप या फिर कोटक का मल्टी कैप भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इस अदर देन दैट मेरा एक सजेशन रहने वाला है कि अगर आपकी एज अभी यंग हो आप, तो इस समय पे पैसों के ऊपर ज़्यादा फोकस करो। पोर्टफोलियो ठीक है, ऑब्वियसली अगर आप पोर्टफोलियो या ये सारी चीज़ें बंद करोगे देखना तो मेरा नेगेटिव है कि भाई आप मेरे व्यू नहीं कर पाओगे, आप मेरी वीडियो नहीं देखोगे। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि भाई इस समय पैसा कमाने पे फोकस करो। ठीक है, ये सारी चीज़ें चलती हैं, ये सारी चीज़ें होंगी, ये सारी चीज़ें नहीं होंगी, लेकिन एक मल्टी कैप आपके लिए काम करेगा। अदर देन दैट आपको पैसे कमाने पे थोड़ा ज़्यादा फोकस करना चाहिए। ये जो इन्वेस्टिंग अमाउंट है उसको खींच करके आप 10,000 तक लेकर के आओ मिनिमम, तब जा करके एक अच्छा मोटा कॉर्पस बनेगा जो आपकी ज़िंदगी चेंज कर पाए। मंडल जी का क्वेश्चन कह रहे हैं क्या इसमें एस डब्ल्यू पी करना सही रहेगा? ये बात करें H D F C mid cap opportunity fund की। बिल्कुल सर, आप किसी में भी एस डब्ल्यू पी कर सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। वहाँ पे आके आपको एक फॉर्म साइन करना होता है तो आपके सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान आ जाते हैं। लेकिन अब एस डब्ल्यू पी कैसे करते हैं ये समझना ज़रूरी है। एस डब्ल्यू पी जब आप करते हो, सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान आप तब करते हो जब आपको पैसों की ज़रूरत होती है, एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे हो सकता है, क्वार्टरली ले रहे हो, मंथली ले रहे हो, जैसे भी आपको पसंद है। तो एस डब्ल्यू पी के लिए आप कौन से फंड चूज करते हो? आप सिक्योर फंड चूज करते हो, ऐसे फंड जो बैलेंस फंड हो, हाइब्रिड फंड हो। ये फंड होते हैं जब आप इन्वेस्ट करते हो एस डब्ल्यू पी के लिए। क्यों? जो मिड कैप फंड है, जब मार्केट गिरेगी बहुत तेजी से गिरेगा। अभी मार्केट चढ़ रही है तो सबको मिड कैप और स्मॉल कैप लेनी ही है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो अगर आपको ये लगता है आप वो वोलेटिलिटी मैनेज कर पाओगे, जब मार्केट गिरेगी तब अपना एस डब्ल्यू पी छोड़ पाओगे, तब तो ठीक है, आप ज़रूर इसको कंसिडर कर सकते हो। बट मैं बिल्कुल भी, मेरा कोई ओपिनियन नहीं है इस पर, मेरे को नहीं लगता इसमें करना चाहिए। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपको सेफ रिटर्न चाहिए, एक बैलेंस फंड लेना चाहिए या फिर हाइब्रिड फंड लेना चाहिए, उसके अंदर एस डब्ल्यू पी करोगे तो काम अच्छा होगा। क्यों? चाहे मार्केट गिरे चाहे मार्केट चढ़े, अगर मार्केट गिरेगी तो जो बैलेंस और हाइब्रिड फंड होते हैं उसमें गोल्ड की पोजीशन होती है, जी सेक्योर्ड होता है, कॉर्पोरेट बॉन्ड होते हैं, तो वहाँ से उनका एक कंसिस्टेंट पैसा आ रहा होता है, तो आपका जो पोर्टफोलियो है वो उतनी तेज़ी से नहीं गिरता। वहीं पे जब ग्रोथ होती है तो उनका जो 50% 60% पोर्टफोलियो है वो इक्विटी में लग रहा है, तो वहाँ से ग्रोथ आती है। तो इस वजह से हाइब्रिड फंड थोड़े लो रिस्क वाले फंड हो जाते हैं। जब भी हमें एस डब्ल्यू पी चाहिए होता है तभी हम उन्हीं के अंदर इन्वेस्ट करते हैं। मिड कैप के अंदर कर लोगे, वॉलेटाइल होगा, एन ए वी जल्दी पिक जाएंगी मार्केट गिरने पर, तो कोई सेंस नहीं बनेगा, इसलिए सेफ investment करनी चाहिए सर। सैंडस्टोन का क्वेश्चन है, कह रहे हैं कि 28 का म्यूचुअल फंड अपडेट नहीं आया, मतलब 28 के अंदर जो भी मार्केट अप डाउन हुआ उससे म्यूचुअल फंड के जो रिटर्न थे उस पर कोई इंपैक्ट नहीं आया, 2-4% ऊपर नीचे नहीं हुआ।
बेसिकली ऐसा होना तो नहीं चाहिए क्योंकि एक क्लोजिंग टाइम होता है, उसके बाद म्यूचुअल फंड अपना पोर्टफोलियो अपडेट करते हैं, एनएवी अपडेट करते हैं। दो तीन चीज़ें हो सकती है, या तो 28 को मार्केट इतनी ज़्यादा ऊपर नीचे गई नहीं तो जो माइनस अपडेट हुआ उससे ऐसा पता नहीं चला। अदर देन that हो सकता है कोई ग्लिच होगा उस ऐप का जिसके थ्रू आप ऐड, अ, इन्वेस्ट कर रहे हो, क्योंकि मुझे नहीं लगता ऐसा होना चाहिए कोई भी दिक्कत। तो अगर इसके अलावा कुछ है तो अभी नहीं पता, मैं सर्च करके आप पे ज़रूर आऊँगा। I will get back to you sir. Nilanjan sir का क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। ये कह रहे हैं इनकेस 30 के आसपास है, 3,50,000 रुपये इन्वेस्ट करना चाहते हैं लमसम। ये कह रहे हैं कि रिस्क भी नहीं लेना चाहते हैं बहुत ज़्यादा, मिनिमम 10 साल से ज़्यादा के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए? निफ्टी 50 में, H D F C balance fund के अंदर, एडवांटेज फंड में, प्ले-, अ, फ्लेक्सी कैप में, या कहीं और ठीक रहेगा? क्या करना चाहिए सर? तो सर मेरे हिसाब से अगर आप बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहते, कम रिस्क लेना चाहते हो, क्योंकि इक्विटी के अंदर रिस्क है, I hope आप ये समझते होंगे, इक्विटी रिस्क फ्री नहीं हो सकती कभी भी, क्योंकि जब आप देखोगे मार्केट नहीं चलती तो दो-दो साल तक होता है आपका कोई भी पैसा नहीं बनता, ये आपको समझना चाहिए। तो अगर आप इक्विटी में आ रहे हो तो रिस्क तो आ चुका है, कम है ज़्यादा है वो देखते हैं। अगर आप निफ्टी 50 के अंदर इन्वेस्ट करते हो तो आप टॉप 50 कंपनियों में इन्वेस्ट कर रहे हो इंडिया की। तो ये चीज़ हो गई है कि अगर आप 10 साल से ज़्यादा तक इन्वेस्ट करते हो तो ऑलमोस्ट ना के बराबर रिस्क आपका आ जाता है निफ्टी 50 के कंडीशन के अंदर। तो आपको कैसे इन्वेस्ट करना चाहिए अगर आप निफ्टी 50 इंडेक्स के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हो तो? आपको सिर्फ तब इन्वेस्ट करना चाहिए जब मार्केट करीब करीब 19,000 या 18,500 के आसपास आए, सिर्फ और सिर्फ तब इन्वेस्ट करना चाहिए आपको। तो आपकी जो रिकवरी है वो थोड़ी सी जल्दी होते हुए दिखेगी और आपको ग्रीन आपका पोर्टफोलियो थोड़ा जल्दी से होते हुए दिखेगा। अगर आप अभी लमसम करोगे तो आपको रेड दिखेगा आपका पोर्टफोलियो कुछ टाइम के बाद ही, क्योंकि मार्केट गिरेगी जरूर, जो चीज़ ऊपर गई है वो चीज़ नीचे आती है, धरती का लॉ है ये। तो मार्केट भी ऐसी चलती है क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग होगी, मार्केट गिरेगी, नेगेटिव सेंटीमेंट आएंगे इतने बड़े रैली के बाद, तो थोड़ा बहुत तो होगा। दूसरी चीज़, अगर आप H D F C balance fund के अंदर इन्वेस्ट करते हो तो वहाँ पे जो आपके, अ, अ, फंड मैनेजर है उसके पास कहीं ना कहीं शक्तियां चली जाती हैं कि वो कहाँ इन्वेस्ट करना चाहता है। ऑब्वियसली उस केस में रिस्क थोड़ा कम आता है, लेकिन आप इक्विटी के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हो और एकदम लो लेना चाहते हो तो निफ्टी 50 में जाओ, इसके अलावा कोई और सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इंडेक्स फंड के दो बेनिफिट हैं। पहली चीज़, 50 कंपनियां टॉप, तो अगर इंडिया खत्म होगा सिर्फ तभी खत्म होगा, और इंडिया खत्म हो गया तो जो आपके पास कैश है उसकी भी कोई वैल्यू नहीं रहेगी, because वो ट्रस्ट गवर्नमेंट के थ्रू से आता है, राइट। दूसरी चीज़, आपका एक्सपेंस रेशियो भी कम होगा, तो आप कम पैसा कमाओगे 12-13% के आसपास इंडेक्स में, लेकिन जो एक्सपेंस रेशियो है वो 0.30 का है, तो आपको पैसा भी कम देना पड़ेगा। तो index investing other than that कहीं पे भी भटकने की जरूरत नहीं, अदर देन that कहीं पे भी भटकने की जरूरत नहीं सर, बढ़िया चीज़ है, इंडेक्स इन्वेस्टिंग करनी चाहिए, लेकिन जब मार्केट गिर जाए सिर्फ तब। राघव का क्वेश्चन है, कह रहे हैं कि please review my portfolio, H D F C multi cap, Parag Parikh, quant, Tata small cap, Nippon small cap, 21 साल इनकी एज है। तो सर आपकी जो एज है 21 साल, मुझे ये लगता है कि अब जो हमारी जनरेशन है, जो अपकमिंग जनरेशन है, वो काफ़ी जल्दी फाइनेंशियल चीज़ों के बारे में सीख रही है कि चीज़ें काम कैसे करते हैं। और ये अच्छी चीज़ है क्योंकि जिस वे में आपने जितनी जल्दी इन्वेस्टिंग शुरू करी है, कंपाउंडिंग का आपको बेनिफिट मिलेगा। और अगर आप इसी तरीके से ही इन्वेस्ट करते रहे तो मुझे लगता है थर्टी फाइव फोर्टी की एज में आप रिटायर भी हो सकते हो, क्योंकि आपके पास एक बहुत अच्छा कॉर्पस जमा हो चुका होगा। तो इसके लिए तो बहुत अच्छी चीज़ कर रहे हो आप, इसमें कोई दो राय नहीं है। रही बात पोर्टफोलियो की, पोर्टफोलियो के अंदर भी आपने जो म्यूचुअल फंड सेलेक्ट करे हैं अच्छे हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो चेंज हो सकती हैं मेरे हिसाब से, ये मेरा ओपिनियन है, ऑब्वियसली कोई बाइंग और सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है। जैसे H D F C multi cap और पराग पारेख फ्लेक्सी कैप, ये दोनों चीज़ें एक म्यूचुअल फंड में नहीं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि फ्लेक्सी कैप के अंदर आपने अपने फंड मैनेजर को बोल दिया भाई अपने हिसाब से आप कुछ ना कुछ कर लो, थोड़ा बहुत पैसा इधर उधर लगा सकते हो। वहीं पे मल्टी कैप में आपने फंड मैनेजर को रिस्ट्रिक्ट कर दिया। दोनों केसेस के अंदर जो फंड मैनेजर होते हैं वो लार्ज कैप कैटेगरी के अंदर इन्वेस्ट करेंगे, तो जो लार्ज कैप वाला पोर्टफोलियो है आपका वो थोड़ा बढ़ जाएगा। तो मेरे हिसाब से H D F C multi cap हट सकता है। इसके पीछे भी रीज़न है, क्यों? क्योंकि इसके अलावा आपने क्वांट, टाटा और निपॉन के स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड खरीदे हुए हैं। तो मल्टी कैप के अंदर भी अगर आपने स्मॉल कैप के अंदर इन्वेस्ट कर दिया तो आपका स्मॉल कैप की साइड एक्सपोजर थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है, तो पहली चीज़ होगी हमारी H D F C multi cap हट सकता है मेरे हिसाब से। इसके बाद अगर हम स्मॉल कैप कैटेगरी की बात करें, क्वांट, टाटा और निपॉन, अगर हम क्वांट की बात करें तो बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है। अगर आपको रिस्क थोड़ा ज़्यादा पसंद है, आप कहते हो लंबे समय तक, जैसे आपकी एज भी कम है, उस केस के अंदर क्वांट आपके पोर्टफोलियो में होना चाहिए। पर्सनली ये मेरा मानना है, क्योंकि गिरेगा बढ़ेगा बढ़ता चढ़ता रहेगा। अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो दस पंद्रह साल के लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, पैसा बन जाता है नॉर्मली। इसके अलावा मुझे ये लगता है कि टाटा आपके पोर्टफोलियो में होना चाहिए और निपॉन इसमें से हट सकता है। क्यों? जो टाटा है वो कंसिस्टेंट कंपाउंडर है, ऐसा नहीं हुआ है किसी भी ईयर कि उसने पैसा नहीं बनाया है। उसकी रिकवरी भी एक डिसेंट लेवल की, बहुत अच्छी नहीं है, बहुत बुरी नहीं है, लेकिन एक डिसेंट लेवल की रिकवरी है। वहीं पर जो निपॉन है, रिकवरी उसकी भी बहुत ज़्यादा अच्छी है, लेकिन जो उसका स्टॉक का पोर्टफोलियो है वो इस समय पे बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, मतलब 193 stocks हैं उसके पोर्टफोलियो में, तो नंबर ऑफ stocks आपके म्यूचुअल फंड पोर्टफोलियो का बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो इसी वजह से पराग पारेख, क्वांट और टाटा मेरे हिसाब से एक अच्छा कॉम्बिनेशन होने वाला है इस पोर्टफोलियो के लिए, क्योंकि आपके जो नंबर ऑफ stocks हैं, क्योंकि एक म्यूचुअल फंड में कुछ stocks होते हैं, राइट, 40-50 stocks होते हैं, तो अगर आपने बहुत सारे stocks ले लिए तो उससे क्या होगा कि आपके जो रिटर्न है वो कम हो जाएंगे, क्योंकि हो सकता है, अ, निपॉन गिर गया, ये बढ़ गया, ये बढ़ गया, वो गिर गया, तो उससे रिटर्न कंप्रेस हो जाते हैं। तो इस केस के अंदर पराग पारेख, क्वांट और टाटा मेरे हिसाब से अच्छा काम करेगी आपके पोर्टफोलियो के लिए। अदर देन that जो भी पैसा बट, आ, बट, अदर देन that जो भी पैसा बचेगा, कम रिस्क लेना है तो पराग पारेख में जाए, आ, डाल सकते हो आप, ज़्यादा रिस्क लेना है तो क्वांट और टाटा के अंदर डिवाइड कर सकते हो। मेरे हिसाब से इस तरीके का पोर्टफोलियो होना चाहिए। इसी के नीचे तन्मय, आ, जी ने भी कमेंट करा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। इससे पता चलता है जो हमारी कम्युनिटी है वो धीरे-धीरे करके हेल्प कर रही है एक दूसरे की, और कई क्वेश्चंस का आंसर अगर मैं नहीं भी दे पाता तो बाकी के लोग इतने अच्छे हैं, इतने समझदार हो चुके हैं कि वो कमेंट कर रहे हैं। तो thank you so much Tanmay sir, आपने भी जो कमेंट करा है मैं उस चीज़ से भी काफ़ी हद तक अग्री करता हूँ। सो ये था मेरा पॉइंट ऑफ व्यू आपके पोर्टफोलियो पे सर। कनिका, कनिका की दुनिया नाम है इनका, काफ़ी अच्छा नाम है मैम।
आ, ये कह रहे हैं कि रियलाइज गेन और अनरियलाइज रिटर्न क्या होते हैं, प्लीज एक्सप्लेन। रियलाइज का मतलब हो गया कि आपने बेच करके प्रॉफिट बुक कर लिया और अनरियलाइज का मतलब हो गया आपने प्रॉफिट बुक नहीं करा। नहीं समझे? चलो एक्सप्लेन करते हैं। मान लो आपने सौ रुपये इन्वेस्ट करे हुए हैं, अब आपको आपके पोर्टफोलियो में हर दिन पैसा ऊपर और नीचे जाता हुआ दिखता है। जो ऊपर और नीचे जाता हुआ पैसा दिखता है, प्रॉफिट और लॉस जो आपको दिखता है, उसको हम कहते हैं अनरियलाइज। क्यों? क्योंकि अभी तक आपने बुक नहीं करा है, अभी तक बेचा नहीं है। जिस दिन आप अपना प्रॉफिट या लॉस बुक कर लेते हो उसको हम कहते हैं रियलाइज प्रॉफिट या फिर रियलाइज गेन। क्यों? क्योंकि अब आप पैसा जो है टेबल से ले जा करके अपने पास ले चुके हो। जब तक पैसा टेबल पे पड़ा हुआ है, मतलब इन्वेस्टेड है, तब तक पैसा अनरियलाइज है, चाहे वो लॉस हो चाहे वो गेन हो। सनी सर का क्वेश्चन है, ये कह रहे हैं हेलो ब्रदर, हेलो सर कैसे हो आप? इनकी एज 37 के आसपास है, ये म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करें 2018 से। इनका जो पोर्टफोलियो है वो है quant small cap, Nippon India small cap, Axis small cap, SBI small cap, Axis mid cap. 20 साल तक कंटिन्यूसली ये इन्वेस्ट करने वाले हैं और ये कह रहे हैं कि ये स्टेप अप भी करेंगे फाइव टू एट परसेंट एनुअली। तो सर जो आप कर रहे हो बिल्कुल बहुत ही बढ़िया करने की कोशिश कर रहे हो। अगर आपके पोर्टफोलियो की बात करूँ तो मुझे सिर्फ एक मेजर दिक्कत दिखती है इसके अंदर कि आपने पूरे के पूरे स्मॉल कैप के अंदर इन्वेस्ट करा हुआ है, मतलब आप ओवर एक्सपोज्ड हो स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड्स के अंदर। तो इससे क्या हो सकता है? सबसे पहली दिक्कत इसमें ये आने वाली है कि जो आपके रिटर्न्स हैं वो इंडेक्स के रिटर्न आएंगे, क्योंकि अगर मैं Nifty fifty two, Nifty two fifty index small cap की बात करूँ तो ढाई सौ कंपनियाँ होती हैं और वही सारी कंपनियाँ आपको इन सब के अंदर देखने को मिलेंगी। तो जो रिटर्न हो गए वो इंडेक्स के रिटर्न हो गए। तो अगर आपको इंडेक्स के रिटर्न ही मिल रहे हैं तो इससे अच्छा है कि आप सिर्फ और सिर्फ इंडेक्स में इन्वेस्ट करो। लेकिन ऑब्वियसली आप इंडेक्स में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते, तभी आपने ये सारे खरीदे हैं। तो आपके पास क्वांट हो सकता है, निपॉन हो सकता है, ये दो हो गए स्मॉल कैप से। अदर देन that जो एक्सिस और एसबीआई है ये अंडर परफॉर्म कर रहे हैं इस समय पे, ऑब्वियसली बाद में रिकवरी होगी और बहुत सारी चीज़ें होंगी, वो तो होंगी। तो मेरे हिसाब से ये दो म्यूचुअल फंड जो कि पोर्टफोलियो में हो सकते हैं। इसके अलावा जो एक्सिस का मिड कैप है ये भी एक अच्छा म्यूचुअल फंड है, तो ये भी ज़रूर हो सकता है। लेकिन इतने सारे स्मॉल कैप के साथ अगर आप जाओगे तो जो आपका रिटर्न है वो कम हो जाएंगे। तो मेरे हिसाब से इसमें से दो स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड कम हो सकते हैं और एक मिड कैप आपने डाला हुआ है, एक और मिड कैप आप ऐड कर सकते हो। तो इससे क्या होगा, आपका जो पोर्टफोलियो है वो बैलेंस हो जाएगा। म्यूचुअल फंड की दुनिया में स्मॉल कैप और मिड कैप के अंदर सबसे ज़्यादा पैसा बनता है, तो दो मिड कैप ले सकते हो आप, ताकि आपका सेफ्टी बन जाए कहीं ना कहीं कि भाई एक्सेस नहीं चला तो आपका पूरा पैसा मिड कैप का नहीं बनेगा। वहीं पे आप मोतीलाल ले सकते हो ताकि आपका मिड कैप का पैसा भी थोड़ा सिक्योर हो जाएगा। अगर एक्सेस नहीं चला तो मोतीलाल आपको बैलेंस कर देगा। इसी तरीके से निपॉन गिरेगा तो फिर क्वांट बैलेंस कर देगा, क्वांट गिरेगा तो निपॉन बैलेंस कर देगा। तो इस तरीके का ज़रूर पोर्टफोलियो मेरे हिसाब से बन सकता है इसके अंदर। ओवरऑल म्यूचुअल फंड सिलेक्शन आपके काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन स्मॉल कैप के अंदर एक्सपोजर ज़्यादा है। शायद ये दूसरी तीसरी बार बोल रहा हूँ बिकॉज मेरे को लगता है कि इस चीज़ पे आपको थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। अदर देन दैट पैसा बन जाएगा, पैसा बनने में कोई दिक्कत नहीं है। आप थोड़ा ज़्यादा रिस्क ले रहे हो तो मेरे हिसाब से पैसा आपका अच्छा बनना चाहिए। सत्रह अठारह परसेंट के सी ए जी आर मेरे हिसाब से आपको मिलने चाहिए in a very long term. Very long term आप हो, 20 साल आप कह रहे हो कंटिन्यूसली इन्वेस्ट करोगे। स्मॉल कैप में जब आप एक्सपोजर ले रहे हो तो मैं एक और चीज़ रिमाइंड करवाना चाहूँगा, स्मॉल कैप 2-3 साल तक नहीं चलते कई बार, तो I hope आप वो चीज़ भी समझते होंगे कि 2-3 साल की रिकवरी आपको बहुत आसानी से मिल जाएगी। थोड़ा बहुत पोर्टफोलियो चर्न करने से भी आपका रिटर्न जो है वो काफ़ी अच्छे बनते हुए दिखेंगे। मोटे-मोटे तौर पे 4 म्यूचुअल फंड हो सकते हैं, क्वांट, निपॉन, मोतीलाल का ऐड हो सकता है, एक्सिस का मिड कैप हो सकता है। तो एक्सिस स्मॉल कैप और एसबीआई स्मॉल कैप का जो पैसा है ये बाकी सब में as per your risk appetite divide हो जाएगा। अगर रिस्क ज़्यादा लेना है तो स्मॉल कैप में जाएगा वो पैसा, अगर रिस्क कम लेना है तो मिड कैप में जाएगा। लेकिन इतने सारे स्मॉल कैप के साथ इंडेक्स से ज़्यादा रिटर्न बनाना थोड़ा मुश्किल है सर। नंड्री सर का क्वेश्चन है, अगर मैंने आपका नाम सही से प्रोनाउंस नहीं किया हुआ तो I am so sorry sir. नंड्री का मतलब होता है तमिल के अंदर thank you, क्योंकि मेरा फ्रेंड है तो उसने मुझे बताया था ये। ये कह रहे हैं कि कैनरा का, ये कह रहे हैं इस कैनरा का अल्टरनेट बताओ जो हाई रिटर्न दे पाए। हाई रिटर्न मतलब हाई रिस्क आता है, हाई रिस्क का मतलब आता है क्वांट, ये क्वांट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है लेकिन जो उसका रिटर्न है वो देखने लायक होते हैं, तो ज़रूर कैनरा की जगह हम क्वांट ले सकते हैं अगर हम हाई रिटर्न की बात करें। अदर देन that मुझे लगता है निपॉन और एचडीएफसी के जो स्मॉल कैप हैं वो भी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। तो एचडीएफसी में अभी थोड़ी सी रिकवरी बाकी है, तो मेरे हिसाब से एचडीएफसी भी आप कंसीडर कर सकते हो या फिर क्वांट आपको कंसीडर करना चाहिए मेरे हिसाब से। ऑब्वियसली ओपिनियन है, कोई भी बाइंग और सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है। रही बात कैनरा की, तो कैनरा अंडर परफॉर्मेंस कर रहा है लास्ट 1-2 साल से, तो पता नहीं कब तक अंडर परफॉर्म करेगा और रिकवरी भी ऐसा कुछ खास है नहीं इसकी, तो कैनरा मुझे भी ऐसा समझ आया नहीं इतना कुछ खास। सर राशिक सर का क्वेश्चन है, कह रहे हैं my portfolio Axis long term, Mirae asset tax saver, SBI small cap, HDFC small cap, Motilal Oswal, Nifty micro cap 250 index, कह रहे हैं कि 5000 की एसआईपी होती है, क्या कुछ चेंज करना चाहिए? सर दो तीन चीज़ें। पहली चीज़, अगर आप एक्सिस लॉन्ग टर्म को देखोगे तो ये टैक्स सेविंग फंड है, ये लॉन्ग टर्म में अच्छा परफॉर्म करना चाहिए, ये एक्सपेक्टेशंस होती हैं, बट वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा। तो सबसे पहला चेंज मेरे हिसाब से ये हो सकता है। इसकी जगह आपने मिराई टैक्स सेवर लिया हुआ है, जितना मुझे पता है मिराई टैक्स सेवर में इन्वेस्ट कर रहे होंगे, लॉन्ग एक्सेस वाले में नहीं कर रहे होगे, तो ये अच्छी बात है। इसके बाद SBI small cap एक अच्छा फंड है, HDFC small cap एक अच्छा फंड है फंड है। अगर आप एसबीआई की भी बात करोगे तो एसबीआई भी अंडर परफॉर्म दिखा रहा है, लेकिन ठीक है, ऐसा काम चल सकता है, कैनरा से बेटर है, बट अगर आप थोड़ा ज़्यादा रिस्क ले रहे हो तो मेरे ख्याल से एसबीआई चेंज किया जा सकता है, चाहे आप कोटक ले लो, एचडीएफसी ले लो या फिर निपॉन ले लो या क्वांट ले लो, कोई भी दूसरा फंड चेंज किया जा सकता है। ऑब्वियसली लॉन्ग टर्म में आपके पैसे बन जाएंगे, बट मुझे लगता है इन चारों के थोड़े ज़्यादा बनेंगे एज पर करंट पोर्टफोलियो। आगे चेंज होता है तो वो उस समय देखेंगे। और रही बात Motilal Oswal Nifty micro cap की, ये वेरी हाई रिस्क वाला म्यूचुअल फंड है, तो अगर आपको ये चीज़ पता ही होगी ऑब्वियसली, तभी आपने ये म्यूचुअल फंड इसमें ऐड करा हुआ है। तो मेरे हिसाब से इसमें दो चेंजेस हो सकते हैं, एक्सेस लॉन्ग टर्म इक्विटी हट सकता है, मिराए हो सकता है, तो मिराए आपने ले ही रखा है, एसबीआई हट करके कोई दूसरा एक स्मॉल कैप हो सकता है, चाहे वो कोटक का हो, चाहे क्वांट का हो, चाहे निपॉन का हो, कोई भी हो, कोई भी, क्योंकि स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। ये चारों mutual fund top performing mutual fund है। कोटक और एचडीएफसी में मुझे लगता है थोड़ी ज़्यादा रिकवरी आएगी यहाँ से। रही बात मोतीलाल की, तो अच्छा म्यूचुअल फंड है, अगर चलेगा तो बहुत अच्छा रिटर्न देगा, नहीं चलेगा तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल कुछ टाइम तक आपको देखने को मिल सकता है।
अदर देन that portfolio आपका अच्छा लग रहा है, एज सच कोई दिक्कत है नहीं सर इसके अंदर इन चेंजेस के अलावा। तो ये कुछ क्वेश्चन थे जो मुझे पिक करने थे। अगर आपका क्वेश्चन पिक नहीं हुआ है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हो, क्योंकि क्वेश्चंस काफ़ी सारे हैं, नीचे चले जाते हैं तो दोबारा देखना मुश्किल होता है। दूसरी चीज़, लाइक और सब्सक्राइब करना ज़रूरी है ताकि आपका कमेंट जो है वो हाईलाइट हो जाए। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.